नमस्कार, मैं हूँ पल्लवी सिंह, आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे उत्तर प्रदेश की कुछ बड़ी खबरों की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज प्रयागराज में आयोजित महिला सशक्तिकरण सम्मेलन में 1000 करोड़ रुपए की राशि स्वयं सहायता समूह के बैंक खाते में ट्रांसफर की। साथ ही 202 टेक होम राशन प्लांट का भी शिलान्यास किया है। प्रधानमंत्री ने कन्या सुमंगला योजना के तहत भी एक लाख से अधिक लाभार्थियों को 20 करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि ट्रांसफर की। इस दौरान उन्होंने कहा है कि प्रयागराज हजारों सालों से हमारी मातृशक्ति की प्रतीक मां गंगा यमुना सरस्वती के संगम की धरती रही है। आज ये तीर्थ नगरी नारी शक्ति के इतने अद्भुत संगम की भी साक्षी बन रही है। यूपी में विकास और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए जो काम हुआ है वो पूरा देश देख रहा है। मोदी ने कहा कि बिना किसी भेदभाव, बिना किसी पक्षपात, डबल इंजन की सरकार बेटियों के भविष्य को सशक्त करने के लिए निरंतर काम कर रही है। अभी कुछ दिन पहले ही केंद्र सरकार ने एक और फैसला किया है, जहां पहले बेटियों के लिए शादी की उम्र कानूनन 21 साल कर दी गई है, लेकिन अब बता दें कि बेटियों के लिए यह उम्र 18 साल थी, लेकिन अब बेटियां भी चाहती थी कि उनकी पढ़ाई लिखाई और आगे बढ़ने के लिए उन्हें समय मिले, बराबर का अवसर मिले, इसलिए बेटियों के लिए शादी की उम्र को 21 साल करने का प्रयास किया जा रहा है। देश ये फैसला बेटियों के लिए कर रहा है और लेकिन किसी को इससे तकलीफ हो रही है, ये सब देख रहे हैं।
केंद्र सरकार ने एक और फैसला किया है। पहले बेटों के लिए शादी की उम्र कानूनन 21 साल थी, लेकिन बेटियों के लिए ये उम्र 18 साल की ही थी। बेटियों भी चाहती थी कि उन्हें उनकी पढ़ाई लिखाई के लिए आगे पढ़ने के लिए समय मिले, बराबर अवसर मिले, इसलिए बेटियों के लिए शादी की उम्र को 21 साल करने का प्रयास किया जा रहा है। देश ये फैसला बेटियों के लिए कर रहा है, लेकिन किसको इससे तकलीफ हो रही है ये सब देख रहे हैं। भाई और बहनों, पांच साल पहले यूपी की सड़कों पर माफिया राज था। यूपी की सत्ता में गुंडों की हनक हुआ करती थी। इसका सबसे बड़ा भुक्तभोगी कौन था? मेरी यूपी की बहन बेटियां थी। उन्हें सड़क पर निकलना मुश्किल हुआ करता था, स्कूल कॉलेज जाना मुश्किल होता था।
और वहीं अब उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने राज्य में एक बार फिर से एस्मा एक्ट लागू कर दिया है और इस अधिनियम के तहत अब यूपी में अगले छह महीने के लिए हड़ताल पर रोक लगा दी गई। दरअसल अपर मुख्य सचिव कार्मिक डॉक्टर देवेश कुमार चतुर्वेदी ने इस संबंध में अधिसूचना जारी की है। अधिसूचना में कहा गया है कि उत्तर प्रदेश में राज्य की गतिविधियों से संबंधित किसी भी सार्वजनिक सेवा निगमों और स्थानीय प्राधिकरणों में हड़ताल पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है। इसके बाद भी हड़ताल करने वाले के खिलाफ कानूनी व्यवस्था के तहत कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि राज्य में पहले भी कोरोना के चलते एस्मा एक्ट लागू किया जा चुका है और बता दें कि 25 नवंबर 2020 को यूपी सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए कोरोना महामारी के बीच छह महीने के लिए आवश्यक सेवा रखरखाव अधिनियम लागू किया था। इस दौरान राज्य में किसी भी तरह की हड़ताल पर पूरी तरह से बैन लगा दिया गया था। एस्मा के तहत आवश्यक सेवाओं में शामिल सरकारी कर्मचारी निर्धारित समय के भीतर ही किसी भी हड़ताल पर नहीं जा सकते। वहीं अगर कोई कर्मचारी नियमों की अवहेलना करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती है।